सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान दो दिवसीय दौरे पर पहुँचे भारत। PM मोदी ने एयरपोर्ट पहुंचकर किया स्वागत। दिल्ली एनसीआर में भूकंप के झटके, तीव्रता चार दशमलव शून्य, यूपी के बागपत में था केंद्र। साध्वी प्रज्ञा महामंडलेश्वर बनी मालेगांव बम ब्लास्ट मामले में नौ साल तक जेल में थी। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पुलवामा हमले को बताया भीषण, कहा अच्छा होगा भारत पाक साथ हो जाए। गोवा विधानसभा के उपाध्यक्ष ने कहा मनोहर पर्रिकर जब तक जिंदा है तब तक मुख्यमंत्री रहेंगे। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अर्जुन पंडित और आप देख रहे हैं Nation LIVE. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान भारत पहुँच गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सऊदी अरब से भारत के रिश्तों की खास अहमियत का संकेत देते हुए सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का पालम एयरपोर्ट पर पहुंचकर स्वागत किया है। PM मोदी प्रोटोकॉल तोड़कर एयरपोर्ट पहुँचे और गर्मजोशी से क्राउन प्रिंस का स्वागत किया है। दोनों नेताओं के बीच बुधवार को शीर्ष स्तरीय द्विपक्षीय वार्ता होगी। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस की भारत यात्रा ऐसे समय पर हो रही है जब पाकिस्तान प्रायोजित पुलवामा हमले को लेकर भारत में रोष है। क्राउन प्रिंस पाकिस्तान की यात्रा के बाद यहां आ रहे हैं। माना जा रहा है कि भारत सऊदी अरब के सामने पुलवामा हमले सहित पाकिस्तान की जमीन में पोषित हो रहे आतंकवाद का मामला उठाएगा। सऊदी अरब से पाकिस्तान को दी जाने वाली मदद में कटौती का अनुरोध भी भारत कर सकता है। आतंकवाद पर कठोर साझा संदेश जारी करने की उम्मीद भी जाहिर की जा रही है। मसूद अजहर और जैश ए मोहम्मद पर कार्रवाई को लेकर भी भारत कठोर संदेश देने के लिए सऊदी अरब से बात कर सकता है। मालेगांव बम ब्लास्ट मामले में 9 साल तक जेल में रहने वाली साध्वी प्रज्ञा ठाकुर अब आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी पूर्णचेतानंद गिरी के नाम से जानी जाएँगे। मंगलवार को माघी पूर्णिमा के मौके पर कुंभ में प्रज्ञा ठाकुर को भारत भक्ति अखाड़े का आचार्य महामंडलेश्वर बनाया गया है। कुंभ मेले में दिव्य प्रेम सेवा मिशन के शिविर में मंगलवार सुबह 11 बजे प्रज्ञा ठाकुर का पट्टाभिषेक किया गया। उनके पीए उनके पीए अरुण सिंह राजवत ने बताया कि अखाड़े के गठन का उद्देश्य सनातन धर्म की रक्षा करना है। अखिल भारतीय काशी विद्युत परिषद ने मंगलवार को ही भारत भक्ति अखाड़े का गठन किया है।
छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार जिले के अंतर्गत 14 फरवरी से गायब कर्मचारी अपने ममेरे भाई के घर छिपा हुआ था। ग्राम रिसदा में स्थित Pranav enterprises Emami cement farm में कार्यरत आनंद यादव 14 फरवरी से काम करते समय अचानक गायब हो गया था। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक ने आनंद को ढूँढने के लिए टीम गठित की थी। इस बीच मुखबिर से सूचना मिली कि आनंद अपने ममेरे भाई देव कुमार यादव चंगोर भाटा रायपुर में है। पुलिस पूछताछ में आनंद ने बताया कि 14 फरवरी को रात काम करने के बाद बिना बताए भाई के घर चला गया। साथ ही आनंद ने विभिन्न लोगों से कर्ज लिए जाने की बात भी स्वीकार किया है।
और चूँकि ये प्लांट से मिसिंग हुआ था तो एक लॉ एंड ऑर्डर टाइप की भी समस्या थी। प्लांट के जो मजदूर हैं, उनके परिजन हैं, उन लोग भी वहाँ पर लगातार धरना दे रहे थे। बट इन सारी परिस्थितियों को में पुलिस ने बहुत मेहनत मेहनत से कार्य किया, बहुत सारी टीमें इसमें लगी रही और अंततः कल रात को वो जो गुमशुदा व्यक्ति है वो हम लोगों को मिला है और उसके बाद से।
जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की वकालत करते हुए उन्हें एक और मौका दिए जाने की बात कही है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने हाल ही में पाकिस्तान की कमान संभाली है, लिहाजा उन्हें एक और मौका दिया जाना चाहिए। महबूबा ने कहा कि पाक पीएम की कथनी और करनी में फर्क दिखता है। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि पठानकोट हमले पर डोजियर दिया गया था, लेकिन षड्यंत्रकारियों को दंडित करने के लिए को, कोई कार्रवाई नहीं की गई है। ये समय कथनी और करनी एक होने का है। आपको बता दें कि इससे पहले जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकवादी हमले के बाद भारत के साथ बढ़े तनाव को कम करने के लिए पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र से तत्काल हस्तक्षेप करने की अपील की है। आइए सुनते हैं पुलवामा अटैक के बाद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान का क्या कुछ कहना है।
अगर आपने माजी के अंदर ही फंसे रहना है और हर बारी किसी किस्म का कोई कश्मीर में सानिया हो, आपने पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहरा देना है, तो बजाय ये कि आप कश्मीर का मसला उसकी तरफ कोई डायलॉग शुरू करें, आगे बढ़े, ये तो बार बार पाकिस्तान को एक व्हिपिंग बॉय बनाए रखेंगे आप। मैं आपको वाज़ेह तौर पे कह रहा हूं कि ये नया पाकिस्तान है, ये नई माइंडसेट है, नई सोच है। हम ये समझते हैं कि हमारे इंटरेस्ट में है कि ना हमारी जमीन से कोई जाके बाहर दहशतगर्दी करे और ना बाहर से आके कोई पाकिस्तान में दहशतगर्दी करे। हम स्टेबिलिटी चाहते हैं। तो मैं आज हिंदुस्तान की गवर्नमेंट को ऑफर कर रहा हूं किसी किस्म की आप तहकीकात करवाना चाहते हैं इस इंसिडेंट में कि कोई पाकिस्तानी इसमें मुलव्विस था, हम तैयार हैं। अगर आपके पास कोई एक्शनेबल इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तानी इन्वॉल्व है, वो हमें दे, मैं आपको गारंटी करता। और दूसरी चीज, जब भी हिंदुस्तान से हम डायलॉग की बात करते हैं, हिंदुस्तान की प्री कंडीशन होती है कि पहले दहशतगर्दी की बात की जाए। मैं आपको ये कहता हूं कि हम दहशतगर्दी की भी बात करने के लिए तैयार हैं। दहशतगर्दी एक सारे खित्ते का इशू है और हम।
जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने को लेकर देश में एक बार फिर चर्चा चल पड़ी है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवराज सिंह चौहान ने मौजूदा हालातों को देखते हुए 370 को लेकर अपना रुख साफ किया है। उन्होंने कहा कि एक देश में दो निशान, दो विधान और दो प्रधान की हालत अप्रासंगिक है। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का यह बयान ऐसे समय में आया है जब देश आतंकवाद से जूझ रहा है और अपने 45 जाबाजों की मौत पर लोग गुस्से से उबल रहे हैं।
सेना के ऐसे अधिकारी रहे हैं जिन पर देश गर्व करता है, हम गर्व करते हैं सब। उनके परिवार ने भी शहादत दी है और आज मैं अपनी श्रद्धा और सम्मान प्रकट करने राणा साहब के पास आया। मैडम राजेश्वरी राणा वो न केवल पढ़ाती हैं बल्कि समाज सेविका भी हैं और ये आदर और श्रद्धा जो मैं व्यक्त करने आया हूं।
मध्य प्रदेश के जबलपुर से शहीद अश्वनी कुमार की अस्थि कलश यात्रा को देखने उमड़ा जनसैलाब। लोगों ने किया शहीद को नमन। पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए थे जबलपुर के जाबाज अश्वनी कुमार। मोक्षदायिनी नर्मदा में विसर्जित होंगी शहीद की अस्थियाँ। उत्तर प्रदेश के रामपुर काशीराम कॉलोनी निवासी भीषण गंदगी से परेशान है। यहाँ के स्थानीय लोगों ने बताया कि हम लोगों ने नगर पालिका रामपुर में कई बार शिकायती पत्र लिखकर दिया है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है। कूड़े के ढेर और नालियाँ खुली पड़ी है, इससे अनेकों बीमारियाँ हो सकती है। अब जब योगी की सरकार है और मानकों के विपरीत परिस्थितियों से नगर पालिका रामपुर कार्य कर रही है तो सवाल लाजमी खड़े होंगे।
नेहा मेरा नाम नेहा सक्सेना है। मैं यहाँ काशीराम कॉलोनी आर्य सिद्दीकी के पास रहती हूँ और यहाँ छः महीने से ज़्यादा बहुत गंदगी हो रही है, जिसकी सफाई के लिए हम नगर पालिका से बार बार एप्लीकेशन लगा रहे हैं। कोई यहाँ की देख रेख नहीं हो रही है, जिसके कारण हमारे बच्चे नालियों में गिरते हैं और अनेक तरह की बीमारियाँ फैल रही हैं।
नहीं कोई नाली नहीं है, नहीं कोई।
रहने वाला हूँ। काफ़ी परेशानी हो रही है इन लोगों को।
किस तरह की परेशानी है?
पानी वानी काफ़ी नालियों में भरा जा रहा है। कोई सफाई, कोई कर्मचारी कोई आता नहीं है यहाँ पे। खास तौर से नगर पालिका यहाँ पे कोई नहीं आता है। और जो है यहाँ की टंकी वंकी काफ़ी लीक है भाई।
असम के नलबाड़ी के एक स्कूल प्ले ग्राउंड में सभी प्लेयर्स ने पुलवामा में शहीद हुए सीआरपीएफ के जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की है। इस कार्यक्रम में भाग लिया नलबाड़ी सीआरपीएफ 136 के डीएसपी राणा प्रताप सिंह के साथ और कई लोगों ने श्रद्धांजलि देने के बाद सभी प्लेयर्स ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान, पाकिस्तान के उग्रवादी मसूद अजहर के का पुतला फूका।
व्यक्ति होते हैं, इसके बाद सीआरपीएफ ज्वाइन करते हैं। ज्वाइन करने के बाद एक ट्रेनिंग मिलती है। ट्रेनिंग के बाद तो हम सोल्जर बनते हैं। ट्रेनिंग समाप्त होती है तो शपथ लेते हैं। शपथ में ही हमको शपथ दिलाया जाता है कि देश की रक्षा में।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Nation LIVE. नमस्कार।